हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं आपकी वेडिंग, आपकी मैरिज कब होगी, किसके साथ होगी, आपके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज। ये reading pick a card reading है। हमारे पास दो कार्ड्स हैं। कार्ड नंबर वन है कमिटमेंट, कार्ड नंबर टू है डेटिंग। जोन सा भी कार्ड आपको बहुत अट्रैक्ट कर रहा है, आपको उस कार्ड को चूज़ करना है। इनके टाइम स्टैम्प्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, वहाँ जाइए, टाइम स्टैम्प्स पे डायरेक्टली क्लिक कीजिए और टाइम स्टैम्प्स के थ्रू अपनी रीडिंग को देखना शुरू कीजिए। रीडिंग टाइमलेस है, टाइम की कोई लिमिट नहीं है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, बट स्टिल जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है। कलेक्टिव तो नहीं है क्योंकि पिक अ कार्ड है, सभी साइंस के लिए है, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोगों के लिए है, तो ज़रूरी नहीं है सभी से पूरी रेजोनेट करे। जितनी आपसे रेजोनेट करे उतनी रख लें एंड बची हुई को जाने दें। So without much further ado let's get started. जिन्होंने फर्स्ट कार्ड चूज़ किया है कमिटमेंट का, हम चेक कर रहे हैं। वेलकम pile number वन. जिन्होंने कमिटमेंट का कार्ड चूज़ किया है, हम लोग चेक करने वाले हैं कि आपकी शादी कब और किससे होगी। सो, देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स आए हैं और कार्ड्स क्या कहते हैं। King of pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn energies काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। डेथ का card, okay. Scorpio energy, Pisces energy काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। जस्टिस का कार्ड, लिब्रा की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। एरीज, लियो, साजिटेरियस एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है आपके लिए या फिर आपके पर्सन के लिए। And Cancer, Pisces, Scorpio energy काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ, फर्स्ट थिंग इज़ दिस, जो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ जस्टिस का कार्ड है, तो डेफिनेटली आप दोनों की शादी होगी, आप दोनों के बीच में लीगल एग्रीमेंट होगा एंड आप दोनों का फाइनल फ्यूचर एक दूसरे के साथ होगा। यहाँ कमिटमेंट के कार्ड से मैं फील कर पा रही हूँ कि आप लोग soulmate या ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो सकते हैं। एंड अगर आपको वेट है आपके पर्सन की कमिटमेंट का, तो बहुत जल्दी आपको कमिटमेंट मिलने वाली है। आपके पर्सन की बात करूँ तो आपके पर्सन बहुत ही हाजिर जवाब हैं, काफ़ी स्पॉन्टेनियस हैं, फ्यूचरिस्टिक हैं एंड काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी हैं। आपने और आपके पर्सन ने पास्ट में बहुत ही टॉक्सिक रिलेशनशिप से डील किया है। यहाँ पे ये भी पॉसिबिलिटी है कि कई लोग सेकंड मैरिज के लिए वेट कर रहे हैं, सबके लिए नहीं है ये, लेकिन कुछ लोगों के लिए है जो सेकंड मैरिज के लिए वेट कर रहे हैं। और वहीं कुछ लोग मैं ये देख पा रही हूँ कि किसी से डाइवोर्स या सेपरेट होकर आपसे वेडिंग करेंगे, जिसमें काफ़ी टाइम लग सकता है।
मैं यहाँ पे ये फील कर पा रही हूँ कि ये आपके soulmate हैं या फिर ट्विन फ्लेम्स हैं और एक बार आपका इनके साथ सेपरेशन तो होगा, क्योंकि यहाँ पर एट ऑफ कप्स है, हो सकता है आप सेपरेशन में ही चल रहे हो और डेथ का कार्ड है। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि शादी डिले और पोस्टपोन होती हुई दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज़ इनको पूरी करनी है, किसी से डाइवोर्स आपको लेना है या फिर इनको लेना है, या फिर कोई लीगल केस इनका चल रहा है उसको सॉर्ट आउट करना है, आफ्टर डैट ये आपसे वेडिंग कर सकते हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। मैं ये भी देख पा रही हूँ कि जब आप दोनों की वेडिंग फिक्स होने वाली हो या वेडिंग होने वाली हो, तब इनकी फैमिली में किसी की डेथ हो जाए या फिर आपके फैमिली में किसी की डेथ हो जाए, चीज़ें अगेन डिले और पोस्टपोन हो जाएँ, ऐसी वाइब्रेशंस भी हैं। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि जब आप लोग सेपरेशन में अभी हैं, चल रहे हैं, तो सिर्फ आप ही नहीं आपके पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा उदास हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं। आप उनका बिल्कुल भी आपके बिना मन नहीं लग रहा, वो आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, अश्योरेंस देना चाहते हैं कि देर से ही सही लेकिन हमारा रिश्ता सक्सेसफुल होगा। आपके पर्सन डेफिनेटली आपके साथ लीगल एग्रीमेंट करना चाहते हैं, आपके साथ कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं। कई लोगों की सीक्रेट मैरिज होती हुई भी दिखाई देती है कि डायरेक्टली जाकर आप लोग कोर्ट मैरिज कर लो, उसकी पॉसिबिलिटी भी है। आपके पर्सन की बात करूँ तो ये काफ़ी रिच होंगे, काफ़ी अच्छी पोस्ट पर होंगे, काफ़ी वेल मैच्योर्ड होंगे, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग नेचर के होंगे और इस कनेक्शन को स्टेबल एंड लॉन्ग टर्म रखने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन स्टिल ये काफ़ी इमोशनल भी हैं और अपने इमोशनल जो लुक है, अपने इमोशंस को ये औरों से छुपाते हैं। अगर इनका रोने का मन करता है तो ये कहीं अकेले जाकर रो लेंगे, लेकिन किसी के सामने नहीं रोएंगे, ऐसा इनका नेचर है। अगर मैं इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूँ तो four, thirteen, thirty one, twenty two, two eleven, twenty, twenty nine, eight, seventeen, twenty six काफ़ी प्रोमिनेंट डेट्स हो सकती हैं, नंबर्स हो सकते हैं आपके लिए या फिर आपके पर्सन के लिए। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ फ्रेंड्स, जिससे भी आप डील कर रहे हैं अपने soulmate से, जिसकी भी कमिटमेंट का आप वेट कर रहे हैं, डेफिनेटली बहुत जल्दी आपको कमिटमेंट या तो मिल जाएगी या फिर ऑलरेडी मिल चुकी है और सेपरेशन फेज जो आप लोगों का चल रहा है वो ओवर हो जाएगा बहुत जल्दी, नेक्स्ट सिक्स टू सेवन वीक्स में या फिर सिक्स टू सेवन अगर आप लगा लो मैक्सिमम टू मैक्सिमम मंथ्स में। और फाइनली जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो within eleven months, within eleven to twelve months आप लोगों की वेडिंग हो जाएगी। That means maximum within a year आप लोगों की वेडिंग आपके पर्सन से होगी। वैसे तो आपके पर्सन बहुत अंडरस्टैंडिंग नेचर के हैं और शादी के बाद आपका और इनका रोमांटिक लाइफ बहुत ही अच्छी चलेगी। आप लोग मेड फॉर ईच अदर हो और एक दूसरे के लिए ही बने हो एंड आप दोनों का प्यार देखकर अक्सर लोग जेलस में आ जाएंगे, ऐसी वाइब्रेशंस हैं। एक बार शादी हो जाए तो ये पर्सन आपको फुल सपोर्ट करेंगे क्योंकि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा फैमिली ओरिएंटेड हैं। लेकिन जब तक मैरिज नहीं हो पा रही है तब तक आपको काफ़ी हर्डल्स हो सकता है फेस करने पड़े। एंड मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपकी मैरिज जो है लव मैरिज होगी। कई लोगों की out of city, out of country marriage हो सकती है।
जहाँ पर आपने इस पर्सन को चूज़ कर रखा है। और मैं ये भी फील कर पा रही हूँ कि तीन से चार साल से भी कुछ लोग इस कनेक्शन में हो सकते हैं, लेकिन अब आप लोग वेडिंग के बहुत ही नियर हैं तो आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। सेपरेशन फेज़ अगर चल रहा है तो वो बहुत जल्दी सिक्स टू सेवन वीक्स में, मैक्सिमम एट वीक्स में ओवर हो जाएगा, तो बिल्कुल भी घबराने की या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। डिवाइन आपको जस्टिस देगा, ये पर्सन आपको जस्टिस देना चाहते हैं, आपको न्याय मिलेगा और आपकी इन्हीं के साथ वेडिंग होगी जिनको आपने अपना ड्रीम पर्सन माना हुआ है। ये आपके soulmate हैं, डेफिनेटली आप दोनों एक होंगे, फिजिकल प्लेन पे भी आपका रीयूनियन होगा और डेफिनेटली आप लोगों की लाइफ बहुत अबंडेंट होगी एंड आप दोनों के बच्चे आगे स्टार सीड्स होंगे और आप दोनों एक दूसरे की कंपनी को बहुत इंजॉय करोगे। आप दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा अनकंडीशनल लव करोगे। मैं चेक करती हूँ आपके लिए क्या गाइडेंस है। आपके लिए गाइडेंस कार्ड आया है अबंडेंस। वहाँ पे भी किंग ऑफ पेंटिकल्स है और यहाँ पर भी किंग ऑफ पेंटिकल्स। आप में से कई लोग सेम जेंडर relationship में भी हो सकते हैं या फिर कुछ लोगों के लाइफ में caste issue, gender issue, religion issue, status issue भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में और उनके लाइफ में टेंशन चल रही है कि पता नहीं सब कुछ कैसे होगा। लेकिन लोगों की बातों पर आपको ध्यान नहीं देना है। डेफिनेटली आप दोनों की वेडिंग होगी। लोग जो बोलते हैं बोलने दो, लोग क्या कहेंगे, क्या बोलेंगे, क्या सोचेंगे, इन सब चीज़ों से बाहर निकलो और डेफिनेटली अपने प्लान्स बनाओ और उन पे वर्क करो। सप्रेशन, आप लोग अगर over burden and over tensed feel कर रहे हैं तो डिवाइन आपको कह रही है कि बहुत जल्दी आप इस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे एंड आपका कनेक्शन बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगा। सो कंग्रेचुलेशंस इन एडवांस। अब मैं चेक कर रही हूँ लव ओरेकल कार्ड से कुछ मैसेजेस आपके लिए, आपके कनेक्शन के लिए। ल्यूमिनोसिटी, जब आपकी वेडिंग आपके पर्सन के साथ हो जाएगी तो आप दोनों का रिश्ता बहुत ही शाइन करेगा, बहुत ही ग्रो करेगा, आप लोग बहुत ही अबंडेंट लाइफ, लाइफ जियोगे। दो कार्ड्स यहाँ पर पेंटिकल्स के हैं तो बहुत ही अबंडेंट लाइफ जियोगे एंड एक दूसरे के साथ काफ़ी ज़्यादा शाइन करोगे और काफ़ी लग्जीरियस लाइफ एक दूसरे के साथ स्पेंड करोगे। मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन काफ़ी अच्छे घर से हैं, काफ़ी अच्छी इनकी प्रॉपर्टी हो सकती है, इनका बैंक बैलेंस हो सकता है और काफ़ी कुछ इनकी लाइफ में काफ़ी कुछ स्टेबल है। बाउंड्रीज, सेकंड कार्ड बाउंड्रीज का आया है। डेफिनेटली जो लोग ऊटपटांग बोलेंगे उनके साथ आप एक बाउंड्रीज मेंटेन कर लोगे और उनकी बातों पे फोकस नहीं करोगे। और थर्ड कार्ड आया है सेक्सुअल फ्रीडम। डेफिनेटली आप लोगों की sexual life, intimacy, physical relationship एक दूसरे के साथ अमेजिंग रहेगा। अक्सर आप एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करना की कोशिश करोगे और उस मोमेंट्स को, उन मोमेंट्स को बहुत ही इंजॉय करोगे एंड आपके पर्सन भी एक एक बात पर ध्यान रखेंगे कि आपको इंटीमेसी के दौरान, फिज़िकल रिलेशनशिप के दौरान क्या पसंद है, क्या नहीं, कब करना पसंद है, कब नहीं, और एक दूसरे को पूरी फ्रीडम आप लोग दोगे और एक दूसरे की रजामंदी के साथ जब आप कांटेक्ट में आओगे तो आप एक दूसरे के साथ ईच एंड एवरीथिंग, हर एक पल, हर एक मोमेंट बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो। डेफिनेटली सारी बाउंड्रीज टूट जाएंगी, सारी रिस्ट्रिक्शंस टूट जाएंगी और आप दोनों का फिजिकल प्लेन में रीयूनियन होगा। So no need to get worry, finally आप लोगों की वेडिंग होनी ही है। सो बी हैप्पी एंड अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट की है, आपको पसंद आई है तो please do like, share and comment on this. Thank you so much for watching. For more clarity आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हो, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। वो पेड होती हैं, आप व्हाट्सएप करके जो भी फ्री स्लॉट है वो बुक करवा सकते हो और तब आपकी रीडिंग आपको मिल जाएगी। May God bless you, take care. Hey friends, welcome pile number two, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा डेटिंग का कार्ड चूज़ किया है। हम लोग चेक करने वाले हैं कि आपकी वेडिंग कब, कहाँ और किसके साथ होगी। सो, हम देखते हैं आपके कार्ड्स क्या कहते हैं। Five of swords, Aries, Leo, Sagittarius काफ़ी इंपॉर्टेंट जोडियक साइंस हैं। The chariot, six of swords, Gemini, Libra, Aquarius भी आप लोगों के लिए प्रोमिनेंट दिखाई देता है। Knight of swords and strength, Leo energy काफ़ी प्रोमिनेंट है, कैंसर एनर्जी काफ़ी प्रोमिनेंट है। मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ फ्रेंड्स कि आपकी शादी किसी ऐसे पर्सन के साथ ही होगी जिसको आप डेट कर रहे हैं या डेट कर चुके हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, आपके भाग्य में लव मैरिज का तो योग है, लेकिन बहुत ही स्ट्रगल के बाद। अब स्ट्रगल क्यों है? क्योंकि पहले ही कार्ड फाइव ऑफ रोड्स का आया है, तो इनकी फैमिली या फिर आपकी फैमिली इस रिश्ते के लिए यस नहीं बोलेगी आसानी से एटलीस्ट, ठीक है। तो आप लोगों को बहुत ही स्ट्रगल का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जब फैमिली नहीं मानती है, एक्चुअली बाहर के लोगों से लड़ना बहुत आसान होता है, लेकिन जब घर के लोगों से ही लड़ना पड़े तो वो सिचुएशन काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती है। तो इनकी या आपकी फैमिली इस रिश्ते को परमिशन नहीं देगी, जिसकी वजह से आप दोनों को बहुत सफ़र करना पड़ेगा एंड इसकी वजह से हो सकता है आप लोगों की वेडिंग डिले भी हो जाए। मैं ये देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन बहुत ही रिस्पॉन्सिबल होंगे, करियर ओरिएंटेड होंगे, हार्ड वर्किंग होंगे, करियर पे इनका काफ़ी ज़्यादा ध्यान होगा, काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होंगे, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने पर प्राइमरी फोकस देंगे। मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ with the card of six of swords, आप में से कई लोग फैमिली के अगेंस्ट जाकर सीक्रेट मैरिज करने की कोशिश भी करेंगे या फिर कई लोगों की सीक्रेट मैरिज हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है कि आप दोनों फैमिली के अगेंस्ट जाकर मैरिज करो और कहीं और जाकर सेटल हो जाओ। नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बताता है कि आपके पर्सन भी उतने ही बेचैन हैं आपसे मैरिज करने के लिए जितना कि आप उनसे बेचैन हैं, लेकिन स्टिल मैरिज नहीं हो पा रही है। क्यों नहीं हो पा रही है? क्योंकि कास्ट, रिलीजियन, जेंडर, स्टेटस का डिफरेंस है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल चल रहा है। मैं ये भी देख पा रही हूँ कि इनकी आपकी फैमिली बहुत ज़्यादा ईगोस्टिक और एटीट्यूड वाली है और काफ़ी डोमिनेंट है, टॉक्सिक है और वो ईजिली नहीं मानेगी। मैं यहाँ पे ये भी स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप दोनों का कनेक्शन में in and out, on and off का सिनारियो बहुत चलेगा। कभी आप दोनों बात करोगे, कभी नहीं करोगे। And main reason is family. कभी फैमिली बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाएगी तो बात करना बंद हो जाएगी आप दोनों की, और कभी आपकी दोनों की फैमिली जब नॉर्मल हो जाएगी आप दोनों के साथ तो बात शुरू हो जाएगी। लेकिन ये रिश्ता मैरिज की स्टेट तक पहुंचते पहुंचते बहुत टाइम लेगा। यहाँ पे स्ट्रेंथ एनर्जी है, लियो एनर्जी है। अगर आप दोनों हिम्मत रखेंगे, जो कि मैं देख रही हूँ कि आप दोनों ने ऑलरेडी रखी हुई है, अगर आप दोनों हिम्मत और सब्र से काम लेंगे तो डेफिनेटली there आएंगे, दुरुस्त आएंगे, फाइनली आप दोनों की वेडिंग होगी। कुछ लोगों की सीक्रेट मैरिज होगी और कुछ लोगों के फैमिली के अगेंस्ट जाकर उनके सामने उनकी मैरिज होगी और डेफिनेटली फैमिली भी एक्सेप्ट करेगी, कहेगी यार जब मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी, और उनको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा आप दोनों को। लोग तो बहुत सारी बातें बनाएंगे, लेकिन लोगों की बातों पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको बस अपनी मैरिज को मुकम्मल करने की कोशिशें करनी है। Five fourteen twenty three number, seven sixteen twenty five number, six fifteen twenty four number, eight seventeen twenty six number, four thirteen thirty one number. ये नंबर्स या ये डेट्स आपके लिए या आपके पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो सकती है। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, मैं देख रही हूँ सेवन टू एट मंथ्स के अंदर आपकी वेडिंग हो सकती है आपके पर्सन के साथ। और मैं ये भी फील कर पा रही हूँ कि आप में से कई लोग इस कनेक्शन में फोर टू फाइव ईयर्स से ऑलरेडी चल रहे हैं, ऐसी भी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। कई लोगों के लिए ये कनेक्शन लॉन्ग डिस्टेंस relationship है और आपके पर्सन डेफिनेटली उस लॉन्ग डिस्टेंस को कवर अप करके आएंगे और आपके साथ वेडिंग करेंगे। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आप लोग डेटिंग करेंगे, आप दोनों का रोमांटिक साइकिल शुरू होगा next four to five months में, या आप ऑलरेडी डेटिंग कर रहे हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। लेकिन in and out, on and off scenario से आप बहुत परेशान हो। एक्चुअली ये सिनारियो इस वजह से है क्योंकि फैमिली अगेंस्ट है इस रिश्ते के, जिसकी वजह से पूरी तरह से चीज़ें सेटल डाउन नहीं हो पा रही हैं। कभी फैमिली की हेल्थ इशू आ जाते हैं और कभी फैमिली मानती नहीं है, कभी वो मरने मराने की कस्में देती है और कभी वो सामने वाले को इमोशनली ब्लैकमेल करती है। तो काफ़ी तेज़ फैमिली दिखाई दे रही है इनकी मुझे, या फिर ये फैमिली आपकी भी हो सकती है कुछ लोगों के लिए। लेकिन स्टिल मैं देख रही हूँ कि आप दोनों इस डिवाइन कनेक्शन में बिलीव रखते हो, क्योंकि आप लोग soulmate कनेक्शन में हो, तो आप इस डिवाइन के कनेक्शन में बिलीव रखते हो, ट्रस्ट रखते हो और फाइनली आपको विश्वास है कि आपकी एक दिन मैरिज ज़रूर होगी और आप दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता। तो फाइनली डेफिनेटली आपके पर्सन के अंदर वो हिम्मत, वो स्ट्रेंथ, वो पावर आएगी कि वो फैमिली के या तो अगेंस्ट जाकर आपसे सीक्रेट मैरिज कर लेंगे या फिर फैमिली को मनाएंगे और उनकी रजामंदी के साथ आपके साथ मैरिज करेंगे और डेफिनेटली वो हिम्मत, वो करेज, वो साहस उनमें बहुत जल्दी आने वाला है।
आपके पर्सन की अगर मैं बात करूँ तो आपके पर्सन डेफिनेटली आपको बहुत लव करते हैं और उनको पता है कि इस रिश्ते में इतनी स्ट्रेंथ, इतनी पावर है कि आप दोनों को अलग करना आसान नहीं है। लोग तो बातें करते रहेंगे, लोगों का काम बातें करना ही है, लेकिन उस पर आपको या आपके पर्सन को ध्यान नहीं देना। आप दोनों को मिलके एफर्ट्स लगाना है और इस वेडिंग तक पहुंचना है। डिवाइन की आपके लिए क्या गाइडेंस है? अवेयरनेस। आपके पर्सन ऑलरेडी अवेयर हो चुके हैं अबाउट दिस कनेक्शन और आप भी काफ़ी अवेयर हैं अबाउट दिस कनेक्शन, तो डेफिनेटली आप दोनों जितने अवेयर हैं, जितने मैच्योर हैं, तो डेफिनेटली आप दोनों को फ्रूटफुल रिजल्ट्स मिलेंगे। और कुछ चीज़ों से अगर आप अवेयर नहीं हैं तो आपको अवेयर होने की ज़रूरत है। आंख बंद करके किसी भी फैमिली मेम्बर पे भरोसा ना करें और मैच्योरिटी के साथ इस रिश्ते में एफर्ट्स लगाएं। अगर आप लोग बचकाना हरकतें करेंगे तो हो सकता है फैमिली ना माने और आप ही की गलतियां निकाल दे, लेकिन अगर आप मैच्योरली चीज़ों को हैंडल करेंगे तो ज़्यादा चांसेस रहेंगे चीज़ों के सेटल डाउन होने के। ठीक है, लव ओरेकल से देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। कमिटमेंट का कार्ड, कमिटमेंट का कार्ड ही आ गया। तो डेफिनेटली अगर आप वेट कर रहे हैं आपके पर्सन की कमिटमेंट का, तो डेफिनेटली वो कमिटमेंट आपको बहुत जल्दी मिलने वाली है। आप दोनों का एक रोमांटिक साइकिल बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। आप दोनों एक दूसरे को डेट करने वाले हो, आपको कमिटमेंट मिलने वाली है, रोमांस आप लोगों में शुरू होने वाला है और आप दोनों एक दूसरे के साथ रोमांटिक पल बिताने वाले हो। सेरेंडिपिटी का कार्ड है, वहाँ सिक्स ऑफ सोर्ड्स था और यहाँ पे सेरेंडिपिटी। डेफिनेटली अगर फैमिली बिल्कुल नहीं मानती है, दैट मीन्स हद से ज़्यादा स्ट्रिक्ट है और अपने रूल्स रेगुलेशंस पे खड़ी रहती है, तो आप उनके अगेंस्ट जाकर सीक्रेट मैरिज करो, ऐसी पॉसिबिलिटी रहेगी। लेकिन वेडिंग तो फ्रेंड्स होनी ही है, क्योंकि वेडिंग की ही रीडिंग है ये। सेल्फ रिस्पेक्ट डेफिनेटली मैं देख पा रही हूँ कि एक दो बार आप दोनों की वेडिंग हो गई तो आप दोनों को वो रिस्पेक्ट मिलेगी जो आप डिज़र्व करते हो। पहले लोग बहुत कुछ बोलेंगे लेकिन बाद में फैमिली मेम्बर्स भी आप दोनों को एक्सेप्ट कर लेंगे और डेफिनेटली आपके person full power full strength के साथ आपकी तरफ एक्शन लेंगे। वहाँ स्ट्रेंथ का कार्ड है और यहाँ शिवलरी है, डेफिनेटली वो एक्शन लेंगे सॉलिड एंड इस रिश्ते में आप दोनों की वेडिंग होगी। कब होगी? जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, सिक्स से लेकर एट मंथ्स के अंदर अंदर आप दोनों की वेडिंग हो सकती है। So may God bless you friends. मेरी दुआएं आपके साथ हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगी। If you like the video, don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं जो कि पेड होती हैं, उनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप व्हाट्सएप करके जो भी फ्री स्लॉट है वो बुक करवा कर अपनी रीडिंग को करवा सकते हैं और गाइडेंस को फॉलो कर सकते हैं। May God bless you friends. Bye for now, have a good day and take care.